दोस्तों नमस्कार। इन दिनों वर्ल्ड कप चल रहा है, world cup cricket, और इसमें इसे दो मायने में बहुत याद रखा जाता है, रखा जाएगा हमेशा, क्योंकि एक तो इसमें रिकॉर्ड्स बहुत बन रहे हैं, हर मैच में कोई ना कोई रिकॉर्ड बन रहा है, और वो भी ऐसा रिकॉर्ड जो 1975 के पहले वर्ल्ड कप के आयोजन से लेकर अब तक जो काम पहले कभी नहीं हुआ वो इस बार देखने को मिल रहा है। इतना ही नहीं, भारत के मैचों में ही भीड़ दिखाई दे रही है। भारत के अलावा जो अन्य मैच है वहां पर भीड़ बिल्कुल नहीं है, या दूसरे शब्दों में कहें देसी भाषा में उल्लू बोल रहे हैं। तो ये एक अपने आप में विडंबना है, और क्या विडंबना है कि भारत इसका मेजबान है और भारत की आबादी अन्य जो टेस्ट प्लेइंग कंट्रीज हैं जो और आयोजन करता है उनसे कहीं ज़्यादा है, लेकिन दर्शकों में वनडे cricket के प्रति वो रुझान देखने को नहीं मिल रहा सिवाय भारत के मैचों के। अब भारत और पाकिस्तान का मुकाबला है और ये मुकाबला अहमदाबाद में होना है, और यहाँ अगर देखें तो दोनों के बीच में जो राइवलरी है वो बहुत पुरानी है, बहुत लंबे समय से चली आ रही है और सारे रिकॉर्ड टूटते हैं आमतौर पर। लेकिन वर्ल्ड कप में दर्शक क्षमता के लिहाज से अगर देखें तो ये रिकॉर्ड भारत पाकिस्तान के नाम नहीं है। आपको चौंकाने वाली बात लग सकती है, ये ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के नाम है, जो वर्ल्ड कप फाइनल हुआ था 2015 में मेलबर्न में, और ये वहां पर तिरानवे हजार दो सौ तिरानवे दर्शकों ने उसकी भागीदारी की थी, यानी इतने दर्शक जो है उसके साक्षी बने थे। लेकिन मेलबर्न का स्टेडियम भी बहुत बड़ा है, शायद ये एक बड़ी वजह हो सकती है। लेकिन अब ये रिकॉर्ड टूटना तय है, क्योंकि अब मुकाबला अहमदाबाद के narendra modi stadium में होना है, जिसकी दर्शक क्षमता एक लाख बत्तीस हजार है, यानी करीब करीब अगर BCCI के अगर नॉर्म्स को भी फॉलो किया जाए तो सवा लाख दर्शक यहां पर आ रहे हैं। और एक जिसे कहते हैं कि शायद उसकी बड़ी वजह यह भी है इंडिया पाकिस्तान के अलावा कि यहां एक तरफ पूर्व वर्ल्ड चैंपियन है, पूर्व वर्ल्ड नंबर वन है, तो दूसरी तरफ मौजूदा वर्ल्ड नंबर वन है, और दोनों पूर्व चैंपियन भी हैं, एक उन्नीस सौ बानवे का और दूसरा दो बार का वर्ल्ड चैंपियन है, 2011 का भी, उन्नीस सौ तिरासी का भी। तो एक तरफ एक टीम जो है रनों का पीछा करके अब वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाती है, पाकिस्तान की बात कर रहा हूं मैं, जो जिसने श्रीलंका के खिलाफ विश्व कीर्तिमान बनाया रनों का पीछा करते हुए, वो भी अपने स्टार खिलाड़ी babar azam के जल्दी आउट होने के बावजूद। तो वहीं सचिन तेंदुलकर और कपिल देव जैसे खिलाड़ी जो है शताब्दी में पैदा होते हैं, ऐसे खिलाड़ियों के रिकॉर्ड भी टूटते हुए यहां दिखे हैं। और rohit sharma के नाम वो रिकॉर्ड रहा है, rohit sharma ने दोनों के रिकॉर्ड तोड़े हैं, फास्टेस्ट सेंचुरी का कपिल देव का और सचिन तेंदुलकर का तोड़ा है सबसे ज्यादा वर्ल्ड कप की सेंचुरियां बनाने का, उसको पार किया है उन्होंने। अब सात सेंचुरी हो गई है उनके नाम, और वो भी बहुत सचिन की तुलना में बहुत कम पारियों में। हालांकि दो अलग-अलग एरा के खिलाड़ियों के बारे में तुलना करना यहाँ मुनासिब नहीं है, हम यहाँ तुलना करना हमारा उद्देश्य भी नहीं है, लेकिन इस मौके को भारतीय दर्शक जो है बिल्कुल हाथ से नहीं जाने देना चाहेंगे। तो अब यहाँ सिर्फ मैदान के ही नहीं बल्कि टीवी रिकॉर्ड्स भी टूटने वाले हैं। टीवी पर यह सबसे ज्यादा देखे जाने वाला मैच हो सकता है। तेरह साल बाद वर्ल्ड कप मैच भारतीय जमीन पर हो रहा है इंडिया पाकिस्तान का। आपको याद दिला दें कि मोहाली में 2011 में सेमीफाइनल इन्हीं दोनों मुल्कों के बीच में आयोजित किया गया था और अब अहमदाबाद वैसे भी एक बड़ा ग्राउंड है और यहाँ पर आईपीएल का फाइनल भी खेला गया था, जहाँ रिकॉर्ड तोड़ दर्शकों की संख्या थी, जो इससे पहले कभी भी इतनी संख्या में लोग नहीं आए थे। शायद स्टेडियम की कैपेसिटी इतनी नहीं थी, क्योंकि चेन्नई सुपर किंग्स और गुजरात टाइटंस के बीच में यह मुकाबला आयोजित किया गया था। एक लाख दो हजार दर्शकों ने आईपीएल के फाइनल मैच का लुत्फ उठाया था। और टीवी दर्शकों की अगर हम बात करें तो इंडिया श्रीलंका का मुकाबला जो वर्ल्ड कप जो फाइनल में हुआ था 2011 में, उसे दुनिया भर में पचपन दशमलव आठ करोड़ लोगों ने देखा। पचपन करोड़ अस्सी लाख लोगों ने इस मैच का लुत्फ उठाया था। और इंडिया श्रीलंका मैच था ये, ये वही धोनी वाला मैच जिसमें धोनी ने छक्का लगाया था और मैच जिताया था। और इंडिया पाकिस्तान मैच 2011 का वर्ल्ड कप, इसी वर्ल्ड कप में जो मोहाली में सेमीफाइनल खेला गया था, जहाँ सचिन तेंदुलकर ने अच्छी पारी खेली थी, उनको कई जीवन दान भी दिए थे पाकिस्तान ने, कई कैचेस छूटी थी। उनचास करोड़ पचास लाख दर्शकों ने इसका लुत्फ उठाया था। चैंपियंस ट्रॉफी 2017 की जो पाकिस्तान ने जीती थी, भारत को हराकर 32 करोड़ 40 लाख दर्शकों ने इसका लुत्फ उठाया था। टीवी viewership की मैं बात कर रहा हूं। और इंडिया पाकिस्तान का मैच जो 2015 के वर्ल्ड कप में आयोजित किया गया था, इसे 31 करोड़ 30 लाख दर्शकों ने देखा था टीवी पर। और भारत और साउथ अफ्रीका का मैच 2015 के वर्ल्ड कप में ही 30 करोड़ दर्शकों ने देखा था। तो अब यह मानकर चलिएगा कि ये सारे रिकॉर्ड अब टूटने जा रहे हैं, ऐसा लगता है, क्योंकि अब दोनों आला दर्जे की टीमें हैं। क्योंकि जब से पाकिस्तान ने विश्व कीर्तिमान बनाया है सबसे अधिक रनों का पीछा करके, और वहीं rohit sharma ने कई रिकॉर्ड अपने नाम दर्ज किए हैं पिछले मुकाबले में, उससे इस मैच का आकर्षण और भी ज्यादा बढ़ गया है। आप क्या सोचते हैं, अपनी राय इस बारे में कमेंट सेक्शन में जरूर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।